हेलो प्यारे दोस्तों, नमस्कार। कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel sharma reasoning classes के अंदर। दोस्तों आज एक फिर से बड़ी खबर, बड़ा अपडेट लेकर के आया हूँ। ये अपडेट फिर से विद्यार्थियों को थोड़ा सा निराश करने वाला है, क्योंकि दोस्तों आज खबर ही ऐसी आई है कि सभी विद्यार्थी उदास, हताश, निराश और नाराज़ हैं। ऐसा क्या कह दिया है बोर्ड ने, ऐसा क्या अपडेट आ गया है कि विद्यार्थी इतने नाराज़ हो रहे हैं, धरना प्रदर्शन करने पर विद्यार्थी उतारू हो गए हैं, तो वो आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। लेकिन दोस्तों इस वीडियो को अगर आप देखोगे तो आपको पता लगेगा कि सच में ही विद्यार्थियों का जो हक है वो छीना जा रहा है उनसे। जो बात होनी चाहिए वो बात नहीं हो रही है, उनके हक की बात नहीं हो रही है, बातें हो रही है सिर्फ इधर उधर की या फिर एक झूठे दिलासे की। तो वो आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखना यार, मेरी यही अपील है। अगर आप लास्ट तक देखोगे आपको सारी चीज़ें, सारी सच्चाई आपको सामने पता लग जाएगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ आप देख सकते हो, नाराज अभ्यर्थियों का निदेशालय पर प्रदर्शन, रिजल्ट में गड़बड़ी का आरोप। अब फिर से एक रिजल्ट में गड़बड़ी का आरोप लगाया है। अब किस रिजल्ट में गड़बड़ी हुई है वो मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ, ध्यान से देखिएगा। अब देखो, आप लोगों को पता होगा कि REET का एग्जाम हुआ था। अब उसके अंदर REET के अंदर 1500 विद्यार्थियों का REET पास हो गया था। REET उत्तीर्ण कितने लोगों का? 1500 विद्यार्थियों का, ठीक है। लेकिन डीएलएड फाइनल में बैक लगा दिया। बैक का मतलब समझते हो कि उन्हें फेल कर दिया। डीएलएड फाइनल के अंदर उन्हें फेल कर दिया, बैक लगा दिया। अब वो लोग शिक्षक भर्ती का फार्म नहीं भर पाएंगे। अब जब शिक्षक भर्ती का फार्म ही नहीं भर पाएंगे तो REET के क्वालिफाई होने का कोई भी फायदा यहाँ पे नहीं है, ये मैं आपको साफ साफ बता देता हूँ। अब देखिए पूरी की पूरी बात क्या है, ये आप देख सकते हो तस्वीर, इसके अंदर बताया गया है शिक्षा विभाग कार्यालय के आगे ये जो अभ्यर्थी है वो धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, नाराज हैं, आक्रोश में हैं। पूरी न्यूज़ सुनिए ध्यान से। देखिए, REET परीक्षा उत्तीर्ण राज्य के करीब 1500 विद्यार्थी डीएलएड फाइनल ईयर की परीक्षा में पूरक घोषित किए गए हैं। शिक्षा विभाग की ओर से पिछले सप्ताह 11 जनवरी को डीएलएड सेकंड ईयर का रिजल्ट घोषित किया गया था, जिसमें 20,219 अभ्यर्थी में से 18,174 अभ्यर्थी उत्तीर्ण हुए हैं, जबकि करीब 1500 अभ्यर्थियों के बैक लगी है। इनमें से कई अभ्यर्थी REET उत्तीर्ण है, लेकिन पूरक परीक्षा उत्तीर्ण करने से पहले यह तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती परीक्षा के आवेदन नहीं कर पाएंगे। थर्ड ग्रेड टीचर के लिए भी ये दोस्तों ये लोग आवेदन नहीं कर पाएंगे, ठीक है। अब देखो, शिक्षक भर्ती परीक्षा के ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि 19 जनवरी है। ऐसे में प्रदेश भर के विभिन्न कॉलेजों से अभ्यर्थी सोमवार को माध्यमिक शिक्षा निदेशालय पहुंचे। ये देखो दोस्तों, जैसा आप तस्वीर में देख पा रहे हो, अभ्यर्थियों ने आरोप लगाया कि डीएलएड सेकंड ईयर के रिजल्ट में गड़बड़ी हुई है। उन्होंने साफ साफ शिक्षा निदेशालय में डायरेक्टरों से बात करके ये कहा है कि जो रिजल्ट है उसके अंदर गड़बड़ी हुई है। अभ्यर्थियों ने बताया कि एक अभ्यर्थी के अंक तालिका में 700 नंबर के प्रैक्टिकल में ग्यारह नंबर दिए। अब देखो यार, इतनी बड़ी बेवकूफ़ी कैसे हो सकती है। देखो कि 700 नंबर का प्रैक्टिकल था, अब 700 में से उसको ग्यारह नंबर दे दिए, ऐसा हो सकता है क्या? हाँ, ग्यारह सौ छिहत्तर में से 700 तो सुना है, लेकिन 700 से 700 में से ग्यारह सौ छिहत्तर, ये कौन सी दुनिया का रिजल्ट है भाई? ऐसे में रिजल्ट में गड़बड़ी की संभावना साफ नजर आ रही है। नाराज अभ्यर्थियों ने शिक्षक भर्ती परीक्षा के ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि में बढ़ोतरी की मांग की और परीक्षा परिणाम में सुधार के लिए शिक्षा अधिकारियों को ज्ञापन दिया। बिल्कुल दोस्तों, क्योंकि अगर 19 जनवरी तक ही ये इसकी लास्ट डेट रहेगी तो अभ्यर्थी कैसे अपना फॉर्म भरा पाएंगे। आज सत्रह तारीख तो हो गई है, ठीक है, दो दिन रहे हैं। अब दो दिन में अगर इन्हें पासिंग घोषित नहीं किया गया, इन्हें उत्तीर्ण घोषित नहीं किया गया, तो ये लोग तो फॉर्म नहीं भर पाएंगे, और फॉर्म नहीं भर पाएंगे तो जो REET का एग्जाम इन्होंने जो कैंसिल, जो पास किया था, क्रैक किया था, उसकी कोई वैल्यू नहीं रहेगी, ठीक है। तो मतलब काफ़ी ज़्यादा उलझी हुई सिचुएशन है, उलझी हुई परिस्थिति है। उधर अभ्यर्थियों के विरोध के बाद पंजीयक शिक्षा विभागीय परीक्षाएं राजस्थान बीकानेर ने रिटोटलिंग के आवेदन की प्रक्रिया शुरू कर दी है। एकीकृत बेरोजगार महासंघ के प्रदेशाध्यक्ष उपेन्द्र यादव ने परीक्षा परिणाम की निष्पक्ष जांच करने की मांग की है और विद्यार्थियों को शिक्षक भर्ती का आवेदन करने का मौका देने के लिए सरकार से आग्रह किया है। उपेन्द्र यादव जी ने साफ साफ कहा है कि एक तो एक दो पक्ष बनाओ, दो पक्ष कौन कौन से, एक साइड में तो अभ्यर्थी आवेदन करे शिक्षक भर्ती के लिए और दूसरी साइड में जिन जिन अभ्यर्थियों के साथ गलत हुआ है उनकी रीटोटलिंग करवाई जाए। रीटोटलिंग का मतलब क्या है कि उनका रिजल्ट दोबारा से चेक किया जाए, क्योंकि देखो पहले हो सकता है कि ना होता शक, लेकिन अब तो शक पूरा है, क्योंकि 700 में से यार ग्यारह सौ छिहत्तर नंबर कैसे पॉसिबल है ये बताओ आप, ठीक है। 700 में ये तो कोई किसी दुनिया का गणित फॉलो नहीं कर रही, ठीक है। इसलिए अभ्यर्थी कह रहे हैं कि साफ साफ दिख रहा है कि रिजल्ट में गड़बड़ी हुई है, ठीक है, घूसखोरी, रिश्वतखोरी, भ्रष्टाचारी सब कुछ हुई है रिजल्ट के अंदर। तो अभ्यर्थियों ने यही मांग की है अधिकारियों से कि एक तो हमें आगे आवेदन करने की जो तिथि है उसमें थोड़ा सा बढ़ावा दिया जाए, बढ़ोतरी दी जाए, 19 तारीख की बजाय उसको आगे एक्सटेंड किया जाए। और दूसरी ये कि रिजल्ट को दोबारा से अच्छे से चेक किया जाए और जो विद्यार्थी फेल किए गए हैं, हालांकि जब उनका REET क्लियर है तो इसमें कैसे फेल कर दिए गए, वो जो फेल किए गए हैं उनको दोबारा से उसकी रीचेकिंग करके उसका रिजल्ट दोबारा से रिवाइज करने के लिए बोला है, ठीक है। तो दोस्तों ये था आज का इंपॉर्टेंट अपडेट। आप लोगों की यार राय क्या है इसके ऊपर, क्या लगता है आप लोगों को क्या हुआ होगा और आखिर इसमें गलती किसकी है? कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करके बताना। आपके कमेंट की बहुत वैल्यू है, इसलिए आप लोग कमेंट किया करो, चुप मत बैठा करो, ठीक है। बातें आपके हक की होती है, लेकिन आप लोग कमेंट नहीं करते, चुपचाप बैठे रहते हो, बस सुन लिया और बाद में इग्नोर कर दिया, ऐसा नहीं चलेगा, ठीक है। तो दबा के कमेंट करो, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करो ताकि सभी लोगों को पता लगे कि प्रशासन में चल क्या रहा है, क्या उनके टारगेट्स को अचीव करने में प्रशासन मदद कर रहा है या नहीं कर रहा है।
क्या उनके सपने पूरे हो पाएंगे? ठीक है, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करो और जो लोग चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लो ताकि हमारे आने वाले ऑफिशियल अपडेट आप तक फटाक से पहुंच जाए। इसके अलावा जो लोग हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग हमारे साथ जुड़ सकते हो। और आप लोगों के एग्जाम्स की तैयारी के लिए मैंने बेटर प्लेलिस्ट बना रखी है चैनल के ऊपर, आप लोग वहाँ से जाकर के वीडियोज़ देख सकते हो। ठीक है प्यारे दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, लव you all.